आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ nawabi chicken बनाने की रेसिपी, जो कि बहुत ही डिलीशियस, बहुत टेस्टी बनकर तैयार होता है। किसी भी पार्टी में आप इसको सर्व करें, मेहमानों के लिए या फिर अपने फैमिली मेम्बर्स के लिए बनाएं, सबको बहुत पसंद आने वाला है। आज की वीडियो में आपके लिए एक सरप्राइज़ भी है। जैसे कि हमेशा मेरी कोशिश रहती है कि आपके लिए अच्छी से अच्छी रेसिपीज़ प्रेजेंट करूं, वैसे ही काफ़ी लॉन्ग टाइम के एफर्ट और मेहनत के बाद आपके लिए अपना एक होम प्रोडक्ट जंपिंग लेकर आई हूँ, जहाँ पर आपको एकदम सॉफ्ट और कंफर्टेबल स्लीपर्स मिलेंगी। तो जिस तरह का प्यार और सपोर्ट आपने मेरे चैनल को दिया है, मेरी रेसिपीज़ को दिया है, उसी तरह का प्यार आप मेरे प्रोडक्ट को भी दीजिए। वीडियो को पूरा वॉच करने के बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, दिए हुए लिंक पर क्लिक कीजिए और इन स्लीपर्स को बाय कीजिए। तो चलिए अब nawabi chicken बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मिक्सी के जार में 20 काजू ले लेंगे, या फिर आप इसकी जगह पर छिले हुए बादाम भी ले सकते हैं। बादामों को भिगोकर उसका छिलका उतार दीजिएगा। अब डालेंगे इसके अंदर 2 टेबल स्पून सूखा हुआ नारियल। ये पाउडर है नारियल का, लेकिन आप चाहें तो सूखे हुए नारियल को काट कर भी यूज़ कर सकते हैं। 6 छोटी इलायची डाल देंगे इसमें और 12 से 15 धागे सैफरॉन के डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, लेकिन टेस्ट एनहेंस हो जाता है इससे। और एक तिहाई कप के करीब दूध डालकर हमें इसको स्मूथली ग्राइंड कर लेना है, एकदम फाइन इसको पीस लेंगे। तो इस तरह से ये हमारा पेस्ट तैयार हो गया है। इस पेस्ट को अभी हम रख देते हैं एक साइड में। अब इसी मिक्सी के जार में हमें 2 मीडियम साइज़ की प्याज़ों को हल्का सा दरदरा पीस लेना है। तो ये 2 प्याज हैं जिनको मैंने गोल्डन फ्राई कर लिया था। तो मिक्सी के जार में डालकर इसको दरदरा पीस लेते हैं, पानी नहीं डालेंगे, सिंपली ऐसे ही पीस लेते हैं। तो इस तरह से ये देखिए मैंने इसको दरदरा सा पीस लिया है और इस पेस्ट को भी हम रख देते हैं एक साइड में। अब हम 1 किलोग्राम चिकन ले लेंगे और इसमें हम 200 ग्राम यानी कि तकरीबन 1 कप दही डालेंगे और इसी के साथ जो हमने पेस्ट तैयार किया है ये पेस्ट हम इसमें डाल देंगे। और हमने जो प्याज को दरदरा सा पीसा है वो प्याज भी हम इसमें डाल देते हैं। अब इसमें कुछ मसाले शामिल कर देंगे। 2 टीस्पून डाल देंगे नमक, 2 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर डालेंगे और 2 टीस्पून डालेंगे garam masala का पाउडर और 1 टीस्पून भर के डालेंगे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, 1 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और 2 टीस्पून कुटा हुआ साबुत धनिया डालेंगे और 2 टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और 2 टीस्पून के करीब इसमें नींबू का रस डाल देंगे। मिला देंगे इसको। और हाँ, इसी के साथ हमें इसमें तेल भी डालना है। तो ये वही तेल है जिसमें मैंने प्याज को गोल्डन फ्राई किया था, तो आधा कप के करीब हम इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देसी घी में आप इसको पका लें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अच्छी तरह से सभी Ingredients को मिलाकर कम से कम 1 घंटे के लिए इसको मैरिनेशन के लिए रख देंगे, क्योंकि मैरिनेट जब आप इसको करेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है और चिकन थोड़ा सा गल भी जाता है। तो 1 घंटे मैरिनेट करने के बाद अब हमें इसको पकने के लिए रख देना है। तो एक पैन में हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे और अच्छी तरह से इसको मिला देंगे।
तो इस तरह से मिलाने के बाद अब हम इसमें आधा कप के करीब पानी डाल देंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। मैंने वही जार यूज़ कर लिया था क्योंकि उसमें काफ़ी मसाला लगा हुआ था। अच्छी तरह से मिलाने के बाद अब हम इसको ढक देंगे और हाई फ्लेम पर इसको पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। हाई फ्लेम पर पाँच मिनट पकाने के बाद एक बार हम इसको चला देंगे, ऊपर नीचे कर देंगे। और अब हमें गैस की फ्लेम को लो कर देना है और इसको दोबारा से ढक देना है। अब हम इसको लो फ्लेम पर पकाएंगे तकरीबन 25 से 30 मिनट के लिए, लेकिन बीच बीच में 5-7 मिनट के बाद आप इसको चलाते रहेगा, वरना फिर ये नीचे लग सकता है। आप चाहें तो इसके नीचे कोई हैवी बॉटम तवा वगैरह भी लगा सकते हैं, जिससे कि ये सिक्योर हो जाएगा, तल से लगेगा नहीं। तो तकरीबन 30 से 35 मिनट मैंने इसको लो फ्लेम पर पकाया है और चिकन हमारा अच्छी तरह से गल चुका है। इस पॉइंट पर गैस की फ्लेम को हाई करके 4-5 मिनट के लिए आप इसको भून सकते हैं। ये देखिए, इस तरह की कंसिस्टेंसी इसकी हो जाएगी। इसी तरह का गाढ़ा सा हमें ये चाहिए है। और 4-5 मिनट भूनने के बाद हम डाल देंगे इसके अंदर बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, टेस्ट अच्छा आता है। और इस तरह से हमारा बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही डिलीशियस nawabi chicken बनकर तैयार है, जो कि आपने देखा कितना आसान है बनाना। सिंपली सारे Ingredients को आप इकट्ठा करें और झटपट से पका लें। बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग रेसिपी नहीं है और रिज़ल्ट आउटस्टैंडिंग है। बहुत ही बेहतरीन आपका nawabi chicken बनकर तैयार होता है। तो आप भी ट्राई कीजिएगा nawabi chicken की इस आसान सी रेसिपी को। बहुत ही डिलीशियस बनती है, मुझे पूरा यकीन है ये आपको बेहद पसंद आने वाली है। सर्व कीजिए आप इसको नान के साथ, कुलचे के साथ, पराठे के साथ या फिर चपाती के साथ, चावलों के साथ भी ये बहुत अच्छी लगती है। तो ट्राई कीजिएगा और मुझको अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा आपका nawabi chicken कैसा बनकर तैयार हुआ। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।